जनान दोलन से पार्टी बनाई थी हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि देश भर से लोगों का इतना प्यार और इतना विश्वास मिलेगा इन आठ सालों में आपकी पार्टी ने दिल्ली में तीन बार सरकार बनाई है और पंजाब में मुख्य विपक्ष के रूप में उभर के आई है लेकिन आज मैं एक बहुत महत्वपून एलान करने जा रहा हूँ आने वाले 2022 के विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी उत्तर परदेश में चुनाव लड़ेगी दिल्ली में यूपी के बहुत भाई भेंड रहते हैं जब से दिल्ली में आम आदमी पार्टी की तीसरी बार सरकार बनाई गई है दिल्ली में रहने वाले कई यूपी के लोग मेरे पास आए यूपी से भी बहुत सारे लोग और बहुत सारे संगठन मेरे पास आ रहे हैं और कह रहे हैं जी आमाद्वी पार्टी को यूपी का चिनाव लड़ना चाहिए जो सुविधाएं आपने दिली में दी हैं वो यूपी में रहने वाले हमारे परिवारों को भी मिलनी चाहिए मैंने उनसे पूछा कि हमारी छोटी सी पार्टी ये कैसे करेगी तो उन्होंने का जी यूपी की जनता अब इन पुरानी पार्टीयों से बिलकुल तरस्त हो चुकी है यूपी के लोग ही आगे आएंगे आम आदमी पार्टी के साथ जुडेंगे और यूपी को अपनी जागीर समझने वाले इन बड़े बड़े जनताओं को हराएंगे यूपी में हर पार्टी की सरकार आईए लेकिन अपने घर भरने के सिवा किसी ने यूपी के लिए कुछ नहीं किया आज छोटी-छोटी सुविधाओं के लिए यूपी के लोगों को दिल्ली क्यों आना पड़ता है अगर कानपुर में रहने वाले किसी परिवार को अपने बच्चे के लिए अच्छा कॉलिज चाहिए तो उसे दिल्ली भीजना पड़ता है गोरखपुर में रहने वाले किसी गरीब परिवार को अपने माता-पिता का इलाज करवाना है तो उसे दिल्ली आना पढ़ता है. आखिर क्यों? क्या भारत का सबसे बड़ा राज्जे भारत का सबसे बड़ा विकास शील राज्जे नहीं बन सकता? मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर दिल्ली के संगम विहार में महल्ला कलिनिक बन सकता है, तो क्या लखनव के गोमती सरकारी अस्पतालों की हालत इतनी खराब क्यों है अगर दिल्ली के लोगों को 24 घंटे बिजली मिल सकती है तो यूपी के लोग इतने लंबे लंबे पावर कट क्यों बरदास्त करें अगर दिल्ली के लोगों को मुफ्त बिजली मिल सकती है तो यूपी में लोगों को मुफ्त तो बिजली क्यों नहीं मिलनी चाहिए, यूपी के लोगों के इतने जाधा बिल क्यों आ रहे हैं, अगर दिल्ली के सरकारी स्कूलों में बच्चों को प्राइवेट स्कूलों जैसे सुविधाई मिल सकती हैं, तो यूपी के सरकारी स्कूल इतने बदहाल क्यों हैं, अगर दि प्रगति की राह पे चलने से कौन रोक रहा है। यूपी की गंदी राजनीती और भ्रष्ट नेता। यूपी के लोगों ने हर पार्टी के लोगों पर विश्वास करके उन्हें मौका दिया। पर उन पार्टीों ने लोगों की पीठ में चुरा घूपाया। सरकारे आई, सरकारे गई, मगर हर सरकार ने पिछली सरकार का ब्रष्टाचार का रिकॉर्ड तोड़ दिया। यूपी के लोगों को अखिर में क्या मिला। कुछ लोग पूछेंगे कि उत्तर परदेश में इतनी सारी पार्टी आएं, आम आदमी पार्टी अलग से क्या लेके आएगी। आज यूपी की राजनीती में एक ही चीज की कमी है, सही और साफ नियत की, और वो केवल आम आदमी पार्टी के पास है। इसी साफ नियत से हमने दिल्ली बदल के दिखाई है, दिल्ली में हमने साबित कर दिया कि सरकारों में पैसे की कमी नहीं होती, नियत की कमी होती है। दिल्ली के लोग चाहते थे कि उनकी जिन्दगी बहतर हो, उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, उनके परिवार को अच्छी स्वास सेवाई मिले, उनको एक इमानदार सरकार मिले, इसलिए दिल्ली के लोगों ने लगातार तीन बार दिल्ली में आमागी पार्टी को चुनाव ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दिल्ली में लोगों को पहली बार काम होते वे दिखा और उन्हें एक इमानदार सरकार मिली जो उनके लिए उनके साथ मिलके काम करती है आज हर यूपी निवासी एक इमानदार और साफ नियत वाली सरकार चाता है जो केवल आम आदमी पार्टी दे सकती है इसलिए आम आदमी पार्टी 2022 के उत्तर परदेश विधानसवा चुनाव लड़ेगी दिल्ली के लोगों ने आम आदमी पार्टी को एक मौका दिया था उन्हें आज आम आदमी पार्टी से इतना प्यार हो गया कि दिल्ली वाले अब बाकी सारी पार्टियां भूल गए आप भी आम आदमी पार्टी को एक मौका देके देखिए मैं यकीन दिलाता हूँ उत्तर परदेश वाले भी बाकी सारी पार्टियों को भूल जाएने नमस्कार